मित्रों, 3 जनवरी 2023 ये वो दिन था जब मैंने अपना पहला वीडियो इस साल का लॉन्च किया, जो कि था तो कैसे स्टार्ट करें अपना million dollar AI integrated business, जिससे हम यूट्यूब और इंस्टाग्राम से वो इनकम जनरेट कर सकते हैं जो हमारे लिए एक गेम चेंजर करियर बनेगा। उसमें खूब लोगों ने कमेंट किए और जितना सोचा था उससे कहीं ज्यादा आगे निकल रही है वो वीडियो। तो वहां पर एक क्वेश्चन आता है जो बहुत कॉमन था उस पूरी वीडियो के अंदर, ये तो क्या एआई वॉइसेस सच में मोनेटाइज हो सकती हैं? हमने गूगल सपोर्ट पे पूछा और उनका जवाब आपको शॉक कर देगा। लोगों के क्या ओपिनियन रहे, लोगों ने क्या सवाल पूछे। पहला, ai content monetise हो सकता है कि नहीं, लोगों की टिप्पणियां आई। दूसरा क्वेश्चन ये पूछते हैं कि हम एआई वॉइस तो भले यूज कर ले और यूट्यूब अलाउ भी कर दे, लेकिन अगर उसमें आपका फेस दिख रहा है तभी वो वीडियो मोनेटाइज होगी, वॉइस ओवर एआई की मदद से मोनेटाइज नहीं होते। तीसरा, अगर ये मोनेटाइज नहीं होता यूट्यूब पे एआई वॉइसेस, और क्या ऑप्शन बन सकते हैं और इससे क्या बिजनेस हम बना सकते हैं, वो इस वीडियो में हम जानेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि वो वीडियो जो था वो डीप फेक एआई इंटीग्रेशन के ऊपर था, ना कि टेक्स्ट टू स्पीच एआई के ऊपर। अब ये दोनों चीजें इतनी अलग हैं कि लोग इसको एक मान के बिल्कुल कंफ्यूज हो रहे हैं कि डीप फेक एआई वॉइस आपका क्लोन होता है, वहीं टेक्स्ट टू स्पीच जो होता है वो कुछ ऐसा साउंड करता है,
You know, it'd make my day if I could help you out with something. I wasn't built for sports, but I find them really interesting.
यानी कि आपका गूगल असिस्टेंट, सीरी, ये सब टेक्स्ट टू स्पीच सॉफ्टवेयर या एआई है जो सिर्फ टेक्स्ट को एज एन स्पीच फॉर्म में डिलीवर करता है। लेकिन वहीं डीप फेक एआई जो है वो आपका क्लोन होता है जो आपकी ही वॉइस को ह्यूमन इंटरवेंशन और मशीन लर्निंग की मदद से सीखता है और फिर डिलीवर करता है। उसका कुछ एग्जाम्पल ये है।
I am not Morgan Freeman, and what you see is not real. Well, at least in contemporary terms it is not.
So much depends upon a Ford F-150 Lightning glazed with rainwater beside the white velociraptors. Well, that sounded a lot like me.
तो उस वीडियो में सबसे बड़ा कंफ्यूजन लोगों को यही था कि टेक्स्ट टू स्पीच सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करके अगर हम एआई से बुलवाएंगे सारी चीजें तो वो मोनेटाइज नहीं होगा यूट्यूब के ऊपर। आप सही हैं, 2021 में टेक्स्ट टू स्पीच को गूगल अलाउड नहीं करता था, लेकिन जब 2022 आया और डीप फेक टेक्नोलॉजी का इंटीग्रेशन हमें देखने को मिला, जहां पर मशीन लर्निंग की टेक्नोलॉजी से आपकी ही आवाज को क्लोन किया जाता था। हम भी कंफ्यूज हो रहे थे तो हम सीधा गए गूगल पे रिसर्च करने, तो पता चला बहुत से लोगों के सवाल हैं ऐसे ही, बहुत से लोगों ने अपने कोरा पे ओपिनियंस दिए हैं, गूगल सपोर्ट पे अपने ओपिनियंस दिए हैं, और वैसे गूगल सपोर्ट से हमने भी बात करी तो उन्होंने क्या जवाब दिया। लेकिन उससे पहले हमने एक एक्सपेरिमेंट भी करके देखा अपने एक नया चैनल बना के, जहां पर busy funda एआई एक्सपेरिमेंट नाम से हमने एक चैनल बनाया। वहां पर हमने अपनी ही एक वीडियो को एआई वॉइस में डब करके उस चैनल पे अपलोड किया, ये देखने के लिए कि यूट्यूब अलाउ करता है कि नहीं। और यूट्यूब ने उस वीडियो पे कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगाए और हमने अपलोड किया। लेकिन फिर लोगों के सवाल आए कि इसमें आपका फेस दिख रहा है, इसलिए शायद गूगल ने या यूट्यूब ने आपको कोई रिस्ट्रिक्शंस सेंड नहीं किए। तो फिर हमने खंगाले यूट्यूब सपोर्ट के ही और पॉलिसीज के पेजेस, और उसके ही साथ साथ हम गूगल सपोर्ट पे भी गए और उनसे चैट किया कि क्या डीप फेक एआई वॉइसेस जो हमारा क्लोन होते हैं ह्यूमंस का, वो मोनेटाइज हो सकते हैं या नहीं। और उनका जवाब कुछ ऐसा था कि वो मोनेटाइज हो भी सकते हैं और नहीं भी, ये कंफर्म नहीं है। आप हमारी ये पॉलिसीज को चेकआउट कर सकते हैं। तो हम पॉलिसीज पे जब गए तो वहां पर ऐसी कोई पॉलिसी नहीं थी कि एआई कंटेंट या डीप फेक ai content को मोनेटाइज नहीं किया जा सकता। एडसेंस की एक पॉलिसी है रिपीटिशियस कंटेंट। उसका ये मतलब है कि आप ऐसा कंटेंट डिलीवर करते हैं जो ऑडियंस को एकदम ही सेम लगता है हर प्लेटफॉर्म से। आप एक वीडियो देख रहे हैं वो आपको सेम लग रही है, दूसरी वीडियो देख रहे हैं तो वो भी सेम लग रही है, तो वो एक रिपीटिशियस कंटेंट के फॉर्म में एडसेंस उसको अलाउ नहीं करता। लेकिन ये देखा जाता है टेक्स्ट टू स्पीच टेक्नोलॉजी के अंदर, जहां पर एक जैसा ही आप साउंड करते हैं और एक जैसे ही आपके एक्सप्रेशंस होते हैं, एआई के एक्सप्रेशंस होते हैं। लेकिन वहीं डीप फेक टेक्नोलॉजी जो है वो आपका ह्यूमन क्लोन है और वो जस्ट लाइक ह्यूमन इमोशंस को समझ के जो भी आप एक्सप्रेशंस देते हैं, फुल स्टॉप, कॉमा, मार्क के साथ, वो उसको रीड करता है और मशीन लर्निंग की टेक्नोलॉजी से वो वहां ह्यूमन लाइक पॉजेस भी लेता है, हम्म, हम को भी साउंड करता है जो ह्यूमन लाइक साउंड करते हैं।
Kawaii.
It's called overdub. Just type what you meant to say right into Descript.
I'm pretty sure this is a 7th edition Creature Kawaii.
लेकिन हमने फिर भी सारी पॉलिसीज को देखा कि मोनेटाइजेशन की क्या पॉलिसीज है। तो YouTube जब आप एक चैनल बनाते हैं और मोनेटाइजेशन के लिए भेजते हैं तो आपको पता ही है कि 4000 घंटे, 1000 सब्सक्राइबर, अब तो 10 मिलियन व्यूज भी होने हो सकते हैं एक शॉर्ट्स के ऊपर अगर आपके हैं तो वो भी एक मोनेटाइजेशन का क्राइटेरिया बन चुका है। लेकिन जब आप मोनेटाइजेशन के लिए भेजते हैं तब वो क्या चीज नोटिस करते हैं, तो उसका पहला, तो उसमें पहला आता है चैनल की थीम क्या है, जैसे हमारी बिजनेस थीम हो गई या एजुकेशन थीम आप मान सकते हैं। दूसरा, आपकी मोस्ट व्यूड वीडियोस कौन सी हैं, सबसे नई वीडियो कौन सी है, सबसे बड़ा प्रोपोर्शन कौन सा है वॉच टाइम का, आपकी किस वीडियो से आ रहा है वो वॉच टाइम, और वीडियोस का मेटा डेटा क्या है, थंबनेल क्या है, टाइटल क्या है और डिस्क्रिप्शन क्या है, और क्या आप यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइंस का पालन कर रहे हैं या नहीं। कम्युनिटी गाइडलाइंस में पहली कैटेगरी आती है स्पैम और डिसेप्टिव प्रैक्टिसेस की, जिसमें एक्सटर्नल लिंक्स हो गए, फेक एंगेजमेंट पॉलिसी जैसे आपने खरीद के व्यूज या सब्सक्राइबर्स बढ़ाए हों थर्ड पार्टी से। दूसरी कैटेगरी आती है सेंसिटिव कंटेंट की, चाइल्ड सेफ्टी हो गई, न्यूडिटी हो गई, ड्रग यूज, ये सब में कैटेगरीज आती हैं। तीसरी कैटेगरी आती है वायलेंट और डेंजरस कंटेंट की, जैसे कि हेट स्पीच। चौथी कैटेगरी आती है रेगुलेटेड गुड्स की, कि आप कहीं गन वन तो नहीं बेच रहे हो या कोई ऐसा इलीगल सामान तो नहीं बेच रहे हो यूट्यूब पे। और पांचवी कैटेगरी आती है मिस इंफॉर्मेशन की, जो आप समझ ही गए होंगे। तो इन कम्युनिटी गाइडलाइंस में से कहीं भी ये एआई का जिक्र हुआ ही नहीं है, पहली बात तो। अब बात करते हैं एडसेंस की पॉलिसीज की। एडसेंस का सिर्फ एक ही रूल मुझे ऐसा लगता है कि लोगों के मन में डाउट क्रिएट करता है, वो है रिपीटिशियस कंटेंट का, जो आपको हर सर्च इंजन पे भी देखने को मिल जाएगा कि लोगों ने यही बात करी है कि ये अलाउ हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। लेकिन इसको जानने का तो एक ही तरीका है, हम अपने एक्सपेरिमेंट वाले चैनल पे डालते रहेंगे वीडियोस जब तक वो मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल नहीं हो जाता।
अगर कभी बीच में रुक गए तो यार समझ जाना, टाइम और पैसा दोनों की कमी हो रही है। लेकिन हम फिर भी कोशिश करते रहेंगे, क्योंकि यूट्यूब भी अभी कंफर्म नहीं है कि डीप फेक क्लोन वॉइसेस का मोनेटाइजेशन रूल्स क्या होना चाहिए। अगर आपको पता है, कोई और जानकारी है तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। लेकिन एक कमेंट किया किसी ने, मैं कमेंट यहाँ शो कर देता हूँ किन्होंने किया, उनकी बात बड़ी सही है कि मोनेटाइजेशन एक क्राइटेरिया है जो आपके करियर को डिसाइड नहीं करता। हाँ, मैं मानता हूँ कि करियर उसी से बनता है, लेकिन एआई वॉइसेस का आप और कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं और कंटेंट इंडस्ट्री में जा सकते हैं। उसमें से पहला इंस्टाग्राम भी आता है, जहां पर ऐसी कोई पॉलिसीज नहीं है अभी, और बहुत से चैनल्स एआई के ऊपर काम करते हैं। दूसरा, आप वॉइस इनेबल्ड वेबसाइट बना सकते हैं, ब्लॉग बना सकते हैं। आपने बहुत सी न्यूज वेबसाइट्स पे देखा होगा कि आपको प्ले का ऑप्शन भी अब देखने को मिल गया है, जहां पर आप आर्टिकल्स को रीड करने के बजाय सुन सकते हैं। तो वहां भी आप एआई सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, और वहां ऐसी एडसेंस की कोई पॉलिसीज है कि नहीं, कमेंट करके बता दें। या आप ऑडियो बुक्स बना सकते हैं और पॉडकास्ट भी कर सकते हैं एआई वॉइसेस से। और यहाँ पर मैं टेक्स्ट टू स्पीच की बात नहीं कर रहा हूँ, डीप फेक एआई क्लोन्स की बात कर रहा हूँ। तो इसमें अंतर बहुत माइनर सा है, लेकिन अंतर है दोस्तों। बाकी अगर आपके और कोई डाउट्स हैं तो हम कमेंट बॉक्स चेक करते रहते हैं, आपके सवाल देते रहते हैं। लेकिन लेफ्ट वाली वीडियो में एआई का इस्तेमाल करके ही कैसे बिजनेस के अपग्रेडेशन किया जा सकता है, जैसे डुओलिंगो भी कर रहा है अब, वो आपको देखने को मिल जाएगा। और राइट वाली वीडियो में आपको वही वीडियो मिल जाएगी जिसके हम बारे में बात कर रहे हैं। मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।